Hello guys Kp3 Geographic channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। गाइज़ यदि हमारी वीडियो आप सबको पसंद आती है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जैसे ही वीडियो अपलोड की जाए तुरंत आपके पास पहुंच सके। हेलो गाइज़, आइए आज हम लोग सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के बारे में अध्ययन करते हैं। क्या कभी आपने अपने परिवार में सुना होगा कि ग्रहण लग रहा है या ग्रहण पड़ रहा है? कभी चंद्र ग्रहण तो कभी सूर्य ग्रहण। ग्रहण क्या है या कैसे होता है, आइए हम लोग इसके बारे में जानकारी करते हैं। प्राचीन काल में मान्यता थी कि सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के लिए राहु एवं केतु नामक दो राक्षस उत्तरदायी हैं। सूर्य ग्रहण के समय राहु सूर्य को तथा चंद्र ग्रहण के समय केतु चंद्रमा को निगल लेता है। परंतु यह बात सही नहीं है। भारत के महान खगोलशास्त्री आर्यभट्ट ने लगभग 1600 वर्ष पहले इस मान्यता का खंडन किया। उन्होंने ग्रहण की वैज्ञानिक व्याख्या करते हुए बताया कि सूर्य ग्रहण पृथ्वी पर चंद्रमा की छाया पड़ने के कारण होता है, जबकि चंद्रमा जबकि चंद्र ग्रहण चंद्रमा पर पृथ्वी की छाया पड़ने के कारण होता है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे छाया बनना, किस प्रकार छाया बनती है। हमने अपनी, दूसरों की और अन्य वस्तुओं की परछाई या छाया बनते हुए देखा है। क्या आपने कभी सोचा है कि छाया कैसे बनती है? आइए हम लोग इसके बारे में जानते हैं। जब हम सूर्य के प्रकाश में खड़े होते हैं तो विपरीत दिशा में पृथ्वी पर धुंधली काली सी हमारी छाया बनती है। हमारी छाया हमारी आकृति के जैसी बनती है। हमारी गति के अनुसार उसका स्थान बदलता रहता है। सुबह, दोपहर और शाम को सूर्य की स्थिति के अनुसार छाया छोटी बड़ी होती रहती है। छाया सदैव अपारदर्शी वस्तु की बनती है। इस प्रकार बल्ब की रोशनी में भी अपनी या किसी अन्य अपारदर्शी वस्तु की छाया का बनना हम लोगों ने देखा होगा, देखा है। इसी प्रकार से आइए हम लोग, अब हम लोग सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण के बारे में समझने की कोशिश करते हैं। जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा, जब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, तब यह स्थिति यह स्थिति सिजगी कहलाती है। यह दो प्रकार की होती है, युति वियुति। जब सूर्य और पृथ्वी, ध्यान दीजिए, जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है तो इस स्थिति को युति या कंजक्शन कहते हैं। यह अमावस्या को होती है। इस स्थिति में चंद्रमा की छाया पृथ्वी पर पड़ती है, जिसे सूर्य ग्रहण कहते हैं। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे। इसी प्रकार जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाती है तो उस स्थिति को वियुति या अपोजिशन कहते हैं। यह पूर्णिमा को होती है। इस स्थिति में पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर पड़ती है, जिसे चंद्र ग्रहण कहते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार सूर्य ग्रहण के समय सूर्य से खतरनाक किरणें निकलती हैं। ये किरणें हमारी आँखों के लिए हानिकारक हैं और हमें अंधा भी बना सकती हैं। इसलिए सूर्य ग्रहण को नंगी आँखों से नहीं देखना चाहिए, बल्कि इसे वैज्ञानिकों द्वारा निर्धारित विशेष चश्मे से ही देखना चाहिए। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे। हमने देखा कि अमावस्या को सूर्य ग्रहण और पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण होता है। और क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि प्रत्येक अमावस्या को सूर्य ग्रहण और प्रत्येक पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण क्यों नहीं होता है? आइए इसके बारे में हम लोग समझने की कोशिश करते हैं।
पृथ्वी अपनी, पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। चंद्रमा का कक्षा तल पृथ्वी के कक्षा तल से लगभग पाँच डिग्री का कोण बनाता है। इस कारण पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा करते समय चंद्रमा साढ़े अट्ठाईस डिग्री उत्तरी अक्षांश से लेकर साढ़े अट्ठाईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश के मध्य दिखाई देता है। इसी कारण हर अमावस्या को चंद्रमा की छाया पृथ्वी पर नहीं पड़ती, अतः हर अमावस्या को सूर्य ग्रहण नहीं होता है। इसी प्रकार हर पूर्णिमा को पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर नहीं पड़ती, अतः हर पूर्णिमा को चंद्र चंद्र ग्रहण नहीं होता है। इस प्रकार से आज हम लोगों ने सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के बारे में सीखा। आज यहीं तक। बहुत बहुत धन्यवाद।